इन लास्ट क्लास हम लोग उने बात की थी कि हमारा कोर्स प्लैनर क्या है, स्लेबस क्या है, किस पॉइंट आफ यू से, किस डिरेक्शन में हमने कौन सा टॉपिक पढ़ना है, तो इस सीक्वेंस में हम लोग जो है वो स्टार्ट करेंगे, So, without any delay, हम जो अपना पहला टॉपिक है, वो स्टार्ट करते हैं, और जो हमारा पहला टॉपिक है, जो हमने कोर्स प्लैनर में डिसक्रस किया, that is introduction to, you know, that is introduction to business, कि जनाब, ये जो business है, इसका क्या मतलब है, और ये जो हम अक्सर सुनते हैं, मैं कारुबार करता हूँ, मैं business करता हूँ, what does the business means, सबसे पहले हम जाहरा business की जो definition है, वो पढ़ रहे होंगे, और फिर हम असान बाशा में भी इसको समझने की कोशिश करेंगे, कि जनाब, ये business का असल में मतलब है क्या, तो हम basically सबसे पहले असान लफ़ों में business की definition लिखते हैं, और फिर समझते हैं, कि business क्यों जरूरी है, accounting पढ़नाई के लिए, तो business, okay जे, business के बारे में हम कहेंगे, के any legal economic activity, कोई भी ऐसी legal economic activity for the basic purpose of earning profit, क्याता है कि कोई भी ऐसी legal economic activity, जिसका main मुद्धा क्या है, जिसका main purpose क्या है, profit का माना, ठीक है, और, but keeping in a view the risk of loss, लेकिन साथ-साथ, ये खद्शा भी जेन में रहे, कि जनाब, नुकसान भी हो सकता है, उसी को business कहेंगे न, कि जहां पर main मुद्धा तो profit कमाना है, मुनाफ़ा कमाना है, लेकिन जेन में ये भी रहे कि नुकसान हो सकता है, उसको हम basically business कहते हैं, different books में different definitions हैं, आपको रटा लगाने की जूरत नहीं है, आपने बस concept clear करना है, अच्छा जी, अब हम इसमें important जो words हैं, उनको understand करने की कोशिश करते हैं, देखें जी, एक पहली बात है, कि business वो है जो legal हो, यहां पर legal से मुराद यह है, कि जिस country में आप वो business कर रहे हैं, उस country का जो law है, legislation है, वो उस business को approve करती हो, जैसे कि for example, if you are working in Pakistan, तो Pakistan में you cannot sell the pork meat, you cannot sell the alcoholic products directly to the consumers, because it is prohibited, not allowed by our law, तो that is not a legal business in Pakistan, but if you talk about the Europe, if you talk about the America, तो वहां पर it is very simple to sell a pork meat, it is very easy to sell, you know, alcoholic products, because that is legal over there, ठीक है, तो I am just talking about, वो business, जो legal हो, जिस country का, for example, you want to start your own, you know, a business like, as a result, daily farm हो गया, पुल ट्रीगा करना है, उसके लावा, आपने कोई firm बनानी है, आपने कोई construction company कोलनी है, पाकिस्तान में वो allowed है, तो you can do that, अच्छा, पहली बात यह होगी, दूसरी बात क्या है, economic activity होनी चाहिए, देखें, एक तो वो legal हो, जिस country में हो रहा है, उस country का लाव कहाता हो, ठीक है, यह आप कर सकते हैं, और उस से economic activity जनरेट हो, असान भाशा में economic activity का मतलब है, कि कोई भी ऐसी activity जिसमें पैसा involved हो, क्या involved हो, पैसा involved हो, उसको हम economic activity बोलते हैं, for example, over here is involvement of money, जहां जिस activity में पैसा involved हो, उसको economic activity बोलते हैं, for example, यह असान भाशा में बता रहा हूँ आपको, आप petrol pump पे, bike पे petrol डलवाया गारी में, तो as a result, पैसा generate हुआ आपने petrol के पैसे दिये, benefit ले लिया, तो that is economic activity, आपने नाश्टा किया, पैसे payment की तलूर वाले से, नान खाया, और आपने economic activity कर लिया, आपने benefit लिया, उसको आपने money पकड़ा दी, तो एक तो वो legal होना चाहिए business, और दूसरा उसमें क्या involved होना चाहिए, money, पैसे involved होना चाहिए, जिसका जो basic मुदा है, for the basic purpose of what, earning profit, कि आपने कमाना profit है, जारा charity के लिए तो काम नहीं करना, business का तो मतलब भी यह होता है, to earn the profit, लेकिन साथ साथ, ये खच्छा जहें मेरे, कि जनाब हो सकता है, आपको क्या नुकसान, उसको business क्याता है, for example, you have deposited 100,000 dollar, in your standard charter bank account, और आप उसको saving account में जमा करवाया, और as a result, आपको उसके ओपर interest मिल रहा है, profit मिल रहा है, that is not a business, that is basically an investment, secured investment, तो business में खच्छा हो के नुकसान हो सकता है, of something going wrong, तो it actually occurs, जैसे आपको खोफ होता है, ना कुछ हो जाएगा बुरा, तो वाकि बुरा हो जाता है, because there is some, you know, vibes, and there is some omens that produces, लेकिन यहाँ पर keeping in a view, the risk of loss का मतलब, basically, असान भाशा में यह है, कि आपने इस चीज़ का बंदोबस्ट भी करना है, कि अगर नुकसान हो गया, if loss occur, अगर नुकसान हो जाए, how to reduce its impact, तेखें, मैं आपको simple सी गाड़ी, बात बताता हूँ, आप गाड़ी लेकर निकलते हैं, आपके जहन में यहां कि ठुक जाएगे, ठुक जाएगे, ठुक जाएगे, और वो वाकिन लग जाती है, क्यों, क्योंकि जो इनसान जितना जितना जियादा सोच रहोता है, अतना ही जियादा, वो vibes जो है, प्रोड्यूस करता है, as a result negative सोचता है, तो negative चीज़ें अट्रेक्ट होती है, एक किताब भी है, इसमें यह सारा का सारा love attraction जो है, वो लिखा हुआ है, आप study करें, अच्छा, तो अगर आप यही सोच रहे हैं, जणाब नुकसान हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा, आप कपड़े का बिजनस कर रहे हैं, फैक्टरी में कपड़ा बन रहा है, अब आपको खच्छा है कि कहीं आग लगकी, तो कपड़ा जल जाएगा, ठीक है, अब आपने कोई बंदोबस्ट किया नहीं हुआ, इसका मतलब that is 100% risk, अगर आग लगती है, तो सारा समान चल जाएगा, जो कि उसकी लपेट में आएगा, एक दूसरा बंदा है, जो कपड़े का बिजनस कर रहा है, फैक्टरी है, उसकी जहां कपड़ा बन रहा है, उसने वहाँ पर फाइर एक्स्चिंविशर लगाए हुए है, जगा जगा के उपर, उसने का जी सर ऐसा है, कि ये देखें, अगर आग लगती है, तो कम जगा कुछ न कुछ कंट्रोल कर लेंगे, बुजा लेंगे, एक तीसरा बंदा है, यानि दूसरा बंदा कुछ तो वाइस है, चोटी से उनके पास सुजूकी है, उसमें पानी होता है, और अगर खुदाना खास्ता, वो मैंने एक किसम की फायर बिर्गेड बनाई, आग लगती है, तो फुर उनका बो पालेंगे, ओके, that is also wise, चोथा बंदा है, तो तो वो चोथा बंदा बहुत wise है, विकाज उसने ये सोच रखा है, कि अगर नुकसान होता है, तो मैं इसका impact कैसे reduce कर सकता हूँ, तो इसका मतलब ये है, कि बिजनस में ये चीज़ें होना जुरूरी है, क्या चार चीज़ें, लीगल होना चाहिए, उसमें पैसा इन्वाल होना चाहिए, तीसरी profit के लिए आप कर रहे हैं, चोथी, there must be a risk of loss के जना नुकसान हो सकता है, तो that is our business, तो ये full-fledged business की definition है, मेरा ख्याल है कि आपको इसकी समझ में आई होगी बात, चले जे, आगे मूव करते हैं, अब हम डिसकस करते हैं कि जना बिजनस तो ये है, what are the types of business, दुनिया जहान में जो बिजनस हो रहे हैं, उनकी कितनी types हैं, ओके जी, here we go, we have types of business, हम अमूमी तोर के उपर, बिजनस की तीन types को डिसकस करते हैं, जो largely all over the world, जो है वो चल रही होती है, अप्लिकेबल है, उसके लावा भी है, लेकिन हम accounting के अंदर, इन तीन types को स्यादा focus कर रहे होते हैं, number one type जो है, वो है basically, sole proprietorship, इसको आप single ownership भी बोलते हैं, इसको sole tradership भी बोलते हैं, और stand alone business भी बोलते हैं, अच्छा जी, number two, partnership, and, जो number three है, वो है company, तो ये major तीन types हैं business की, जिनको हम discuss कर रहे होंगे detail में, अब हम बात करते हैं, सबसे पहली type की, that is sole proprietorship, sole proprietor, जालेंजे, we have this sole proprietorship, now, देखें, sole proprietorship का basically मतलब क्या होता है, बड़ी simple सी बात है, आपके घर के पास कोई करियाना स्टोर वाला है, आपके घर के पास कोई छोटी सी stationery वाला है, आपके घर के पास, फॉर एक्जम्पल कोई कॉबलर बैठा हुआ है, कोई बार्बर बैठा हुआ है, कोई छोटा सा cash and carry बना हुआ है, बेकरी बनी भी है, ये सारे के सारे sole proprietors है, असल में sole proprietor का मतलब होता है, कि एक ही party, एक ही person, a single, party, क्या, controls, and owns, a whole business, कि एक ही party है, जो पूरे के पूरे business को control भी करती है, और own भी करती है, अच्छा यहाँ पर control से मुराद क्या है, यहाँ पर basically control से मुराद यह है, कि उसकी जो decene making है, that is decene making, let me correct the spellings, over here, उसकी जो decene making है, वो particle ती, जैसे आप कहते हैं, कि सर हमारे तो वरक्षाप है, उदर 40 लोग काम करते हैं, तो मैं क्या वो sole proprietor में आता है, देखें बेटा, उसमें यह है, कि main decene को उन लेता है, जहरा, आप कहते होंगे, कि मेरे वालत साब लेते हैं, या मेरे चाचु लेते हैं, या मैं लेता हूँ, तो वो sole proprietor है, और फिर नमबर दो, उसकी ownership भी तो आपकी है, you own that, you own that, तो जब आप जिस business को own करते हैं, ownership, उसको आप कहते हैं, कि यह sole proprietorship है, एक single person controls the whole business, and owns the whole business, अच्छा, इसमें एक limitations है, आप कह सकते हैं, कि इसमें एक disadvantage है, वो जो limitation है, उसको मैं red marker से लिखूँगा, that is, जो sole proprietorship,